हाई एवरिवन आज हम बनाने जा रहे हैं चीज बर्स्ट पिज़ा यह पिज़ा बिलकुल रेस्टोरेंट जैसा बना है आप इसे जरूर ठ्राइ करेंगे देखें चीज कितने बढ़ियां से किच रही है हम इस पिज़ा रेसिपी में पिज़ा बेस भी बनाएंगे आप वीडियो को पूरा देखें सबसे पहले एक बड़े बोल में हम वन बाई फोर्थ कप वाम वाटर लेंगे और इसमें हम वन टी स्पून चीनी लेंगे वाटर हम बहुत गर्म नहीं लेंगे अब इसमें हम वन टी स्पून ड्राई इस्ट लेंगे इस्ट हमारा एक्टिव होना चाहिए अब इसे एक विस्कर या स्पून की हैल्स से सुगर डिजॉल्व होने तक मिक्स करेंगे सुगर होने तक mix करने से इस्ट बहुत ही जल्दी active हो जाता है अब इसे धक के हम 20 बिनट के लिए रख देंगे 20 मिनट के बाद हम देखेंगे कि इस्ट बहुत ही अच्छे से active हो गया है अब इसे एक बर विसकर से अच्छे तरह से mix कर लेंगे अब इसमें हम 2.5 कप मैदा लेंगे आप चाहें तो गेहों का आटा भी ले सकते हैं अब इसमें हम बिल्कुल थोड़ा सा सौर डालेंगे और 1 टीज़ पून ओयल डालेंगे हाथों की हैव से इसे अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे हमें इसे बहुत ही अच्छे तरह से मिक्स करना है जब ये मिक्स हो जाए तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके वाटर अट करेंगे हमने इसमें नॉर्मल वाटर लिया है ना गर्म ना ठंडा हमें एक साथ सारा वाटर नहीं अट करेंगे थोड़ा water add करेंगे फिर इसे mix कर लेंगे अच्छे तरह से और फिर बाकी water add करेंगे हमें इसका dough soft बनाना है इसलिए हम इसको बहुत टाइट नहीं बनाएंगे एक बार हम इसे अच्छे तरह से गूत लेंगे अगर ये गीला हो गया है तब हम इसमें थोड़ा सा oil डालेंगे oil डालने से ये बहुत ही soft हो जाएगा oil डालके अच्छे तरह से mix कर लेंगे और इसे लगबग 6-7 मिनट तक लगातार गूत्ते रहेंगे लगातार गूत्ते रहने से डो बहुत ही soft हो जाएगा ये देखिए हमारा डो बिल्कुल soft हो गया अब इसे हम एक बार अच्छे तरह से mix कर लेंगे और एक मिनट तक गूतेंगे अब हमने इसे अच्छे तरह से गूत लिया अब हम इसे ऐसे fold करती हुए गुलाई में करती हुए रखेंगे और उपर से हम oil फैला देंगे हमें oil उपर नीचे अच्छे तरह से फैला देना है ऐसा करने से dough बहुत ही soft बनता है और पिज़ा बेस पढ़ियां बनता है अब इसे हम ढग देंगे ढग के हम इसे 1-2 घंटे तक warm place पे रखेंगे गर्म जगा पे 1-2 घंटे के बाद हम देखेंगे कि ये बिल्कुल double हो गया है ये देखें कितना soft हमें ऐसा ही dough चाहिए था अब इसे हम एक बार mix कर लेंगे और इसे लगबग एक मिर्ट तक उठेंगे अब हम एक चकला लेंगे और जो हमने dough बनाया है उसे ऐसे fold करते हुए roll करेंगे और इसे कई pieces में cut कर लेंगे pieces आप अपनी gording करें जितना बड़ा आपको pizza चाहिए आप उतने pieces में cut करें या आप इसे छोटा बनाना चाहते हैं तो आप इसे कई pieces में cut कर सकते हैं हमने इसे 4 pieces में cut किया है अब हम pieces को अलग कर लेंगे और एक piece को लेंगे एक पीस को लेने के बाद हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे जैसे हम कर रहे हैं फोल्ड करके इसको राउंड शेप देंगे राउंड शेप देने के बाद चकले पर रखके उपर से फ्लोर डस्ट लगाएंगे और इसे चिप्टा करेंगे चिप्टा करने के बाद हम इसे बेलेंगे हम इसमें पतला बेलन यूज़ कर रहे हैं आप कोई भी बेलन यूज़ कर सकते हैं अब इसे हम थोड़ा मोटा ही बेलेंगे बहुत पतला नहीं बेलेंगे हमने इसे गुलाई में बेल लिया ये देखिए हमने इसे इतना मोटा बिला है अब हम एक baking tray या आप normal कोई भी plate ले सकते हैं इस पे हम oil से brush करेंगे अब हमने इसे अच्छे तरह से brush कर लिया अब हम इस पे जो हमने dough बिला है उसे रखेंगे और fork की help से hold करेंगे ताकि base अंदर तक पक जाए अगर आप पिज़ा बेज घर पे नहीं बनाना चाहते हैं तो ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है अब जो हम आगे प्रोसेस बताएंगे आप उसे करें अब इस पे हम पिज़ा सांस या टोमाटो कैचप भी स्प्रेट कर सकते हैं या आप सेज़वान चटनी भी ले सकते हैं हमने बॉर्डर्स को छोड़ के पिज़ा सांस लगाया है ताक कि बॉर्डर्स बहुत ही क्रिस्पी हो जाएं ये पिज़ा सांस होममेड है अगर आप इसे ट्राइ करना चाते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है हम इसे बहुत ही अच्छे तरह से फैलाना है अब इसे हमने अच्छे तरह से फैला लिया अब जो हम बॉर्डर्स छोड़े हैं उसमें हम ओयल लगाएंगे ब्रस से या आप नॉर्मल हातों के हल्स से भी लगा सकते हैं बॉर्डर में ओयल लगाने से बॉर्डर्स बहुत ही क्रिस्पी हो जाते हैं और इसकी कलर भी बहुत ही सुन्दर दिखते हैं पिज़ा सॉंस के बाद अब हम छोड़े छोड़े पीसेज में कटे हुई प्याज डालेंगे आप इसे किसी भी तरह से रख सकते हैं या आप इसे किसी भी शेप्स में कट कर सकते हैं आप चाहें तो इसमें स्वीट कॉन भी रख सकते हैं और अब हम शिमला मिर्च रखेंगे इसे भी आप किसी भी shapes में cut कर सकते हैं हमने प्याज और शिम्ला मिर्ज को चोड़े चोड़े pieces में cut किया है आप चाहे तो टमाटर भी डाल सकते हैं या आप कोई भी vegetables जो आपको पसंदो आप इस पे रख सकते हैं अब हमने इसे decorate कर लिया अब हम इस पे cheese डालेंगे हमने mozzarella cheese ली है आप कोई भी cheese ले सकते हैं अब इसे grate करते हुए खूब सारा डालेंगे आप चाहे तो इसमें पनीर cubes भी cut करके डाल सकते हैं या आप इसमें पनीर टिक का masala भी डाल सकते हैं mozzarella cheese की वीडियो भी हम जल्दी शेयर करेंगे इस लेक से स्प्रिंकल करेंगे यह विल्कुल ऑप्शनल है आप डाल भी सकते हो और नहीं भी अब हम उपर से औरिग्यानो स्प्रिंकल करेंगे आप चाहे तो पिज़ा सिजनिंग भी डाल सकते हैं अब हम ओविन को 10 मिनट तक प्रीहिट कर देंगे उसके बाद हम यह बेकिंग ट्रे को रखेंगे और 180 डिग्री सेल्सियस पे 20-25 मिनट तक इसे बेक करेंगे उसके बाद हम इसे निकालेंगे अब हम इसे प्लेट में साफ करेंगे यह देखिए हमारा पिज़ा कितना बढ़ियां बना है अब हम इसे कट करते हैं यह देखिए चीज कितने अच्छे तरह से मेल्ट हो गई है और देखने में भी बढ़ियां दिख रहा है यह देखिए चीज कितने बढ़ियां से खिच रही है पिज़ा बहुत ही पॉफिक्ट बना है आप इस रासिपी को जुरूर ट्राइ करें और अगर आपको हमारे रासिपी अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक कमेंट आइज शेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें थैंक्स फो वाचिंग